तो परमेश्वर के अनुग्रह से यह समय आ पहुँचा है कि हम नीति वचन के ग्यारहवें अध्याय के ऊपर अब अपना ध्यान केंद्रित करने जा रहे हैं और इस बात को देखने, इस बात को समझने का प्रयास करने जा रहे हैं कि नीति वचन के ग्यारहवें अध्याय में सुलेमान ने कौन-कौन सी ऐसी, अ, इंपॉर्टेंट या महत्वपूर्ण बातों को बताया है जिनको हम आज तक नहीं समझ पाए हैं। और जब आज हम उन बातों को समझेंगे तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि हमारे जो प्री कंसेप्ट्स हैं, यानी कि हमने जो पहले से ही अपनी विचारधाराएँ बनाई हुई हैं, उनकी धज्जियाँ उड़ जाएँगी और ऐसी बातों को आज हम इस ग्यारहवें अध्याय में समझने और जानने जा रहे हैं। तो नीति वचन उसका ग्यारह अध्याय और उसके पहले वचन में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले हम उस बात को पढ़ लेते हैं। यहां पर लिखा है, छल के तराजू से यहोवा को घृणा आती है, परंतु वह पूरे बटखरे से प्रसन्न होता है। अब यहूदी ज्ञानी पुरुष यानी कि ज्यूइश सेजेस जो हुए इतिहास में, वो इस बात को कहते हुए आए हैं कि यहां पर सुलेमान ने ये बात जो बोली है, अ, इस बात के दो आयाम हैं, यानी कि ये दो भागों को प्रस्तुत करती है। पहला आयाम जो है वो ये है कि, अ, परमेश्वर उस व्यक्ति से बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं होता है जो बेईमानी करके पैसा कमाता है। उदाहरण के रूप में बाट जो होते हैं, वेट और मेजर्स जो होते हैं, नापने का और तोलने के जो, अ, जो बाट होते हैं या, अ, मेजर जो होता है, अगर वो गड़बड़ है, अगर वो बेमानी भरा है, तो परमेश्वर जो है उन लोगों से बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं होता है। दूसरी ओर, अ, जो यहूदी ज्ञानी पुरुष हुए, ज्यूइश सेजेस जो हुए, वो इस बात को कहते हुए आए हैं कि दूसरे जितने भी पाप हैं उन सबसे ज्यादा सीवियर सिन, सबसे ज्यादा गंभीर पाप परमेश्वर की दृष्टि में जो है वो बेमानी करना होता है। इसलिए सुलेमान नीति वचन के अंदर बार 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 इस बात की चेतावनी जो है वो हमको देता है। साथ ही साथ यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं कि जो बेईमानी करने वाला व्यक्ति होता है, अ, उसको पता नहीं होता है कि वो किसके साथ बेईमानी कर रहा है, यानी कि उसके जो कस्टमर हैं उसको पता नहीं है कि कस्टमर दुष्ट है, धर्मी है या ये कौन है। तो इस रीति से, अ, जो बेईमानी करने वाला व्यक्ति होता है वो कभी-कभी धर्मियों के साथ भी बेईमानी कर लेता है और धर्मियों का पैसा जो परमेश्वर की आशीष से धर्मी को प्राप्त हुआ होता है उसको वो हड़प कर जाता है और परमेश्वर उसके बाद उस पैसे को उसके पेट में हाथ डाल करके बाहर निकाल लेता है।
तो इसलिए सीवियर सिन है, क्योंकि वो धर्मी को भी नुकसान पहुँचाने का काम करता है और वो पैसा जो वो डिजर्व नहीं करता था, हक भी नहीं बनता था, उस पैसे को वो ऑक्यूपाई कर लेता है। तो एक बहुत बड़ा सिन है, यहूदी ज्ञानी पुरुष इस बात को कहते हुए आए। अब परमेश्वर का वचन कहता है कि छल का तराजू और छल का नाप जो है, वेट्स एंड मेजर्स जो हैं, जो छल के हैं, धोखेबाजी के या बेईमानी के जो हैं, परमेश्वर उनसे घृणा करता है। तो यहूदी लोगों के अंदर ये परंपरा रही है प्राचीन समय से कि अगर ये छल के तराजू, बाट या नापने का जो छल का जो औजार होता है, वो उसको घर में भी नहीं रख सकते हैं, वो उसको यूज नहीं कर रहे हैं, वो उससे किसी के साथ बेईमानी नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो उसको घर में भी नहीं रख सकते थे। तो उनको घर में भी ये सब रखना जो था वो परमेश्वर की ओर से मना किया गया था। दूसरी ओर जो यहूदियों की जो मिद्राश है वो इस बात को बताती है, इस बात को कहती है कि जो जनरेशन, जो पीढ़ी बेईमानी करती है, जिस जनरेशन के लोग बेईमानी करते हैं, तो उनको सरकार जो होती है वो भी बिल्कुल वैसी की वैसी मिलती है। तो मिद्राश के अंदर लिखा हुआ है कि अगर किसी देश की सरकार भ्रष्ट है, बेईमान है, बहुत ही ज्यादा अत्याचारी है, तो सबसे पहले उस देश के लोगों को आप देखें कि उस देश के लोग कहीं भ्रष्ट तो नहीं है, कहीं बेईमान तो नहीं है, कहीं उस देश के लोग क्रूर तो नहीं है, हत्या करने वाले अपराधी तो नहीं है। अगर उस देश के लोग ऐसे हैं तो परमेश्वर के दंड के रूप में उस देश के लोगों को वैसी ही सरकार मिलती है जो ऐसे लोगों को कुचल करके रख देती है। तो यहूदियों की मिद्राश में हजारों साल पहले नीति वचन के 11वें अध्याय के पहले वचन के ऊपर जो टिप्पणी की गई है वो यही की गई है। लेकिन यहूदी ज्ञानी पुरुष विल्ना गाओन जो है अपनी कमेंट्री के अंदर इस वचन का एक आत्मिक पहलू भी निकाल करके बाहर लाते हैं। और विल्ना गाओन जो है वो इस बात को कहते हैं कि यहां पर ये छल का तराजू जो है वो उस व्यक्ति को दर्शाता है जो खुद के लिए तो वचन को, वचन को लेकर के बहुत लीनियंट हो जाता है। लीनियंट का मतलब उसके लिए तो हर चीज जो है वो, वो सही है, यानी कि अगर गलती भी कर दी तो खुद के लिए तो माफी है, लेकिन दूसरों का न्याय वो बहुत कड़ाई के साथ करता है। यानी दूसरे जो हैं उनको तो वचन का पालन करना ही करना है, लेकिन वो खुद के लिए वो कहता है कि नहीं, इसका एक बीच का रास्ता ये भी है। दूसरों के बच्चे जो हैं उनको तो वचन का पालन करना है, लेकिन खुद के बच्चे अगर वचन का पालन नहीं कर रहे हैं तो वो ध्यान नहीं देता है। तो ये छल का तराजू है। और वहां पे लिखा है कि परमेश्वर इससे घृणा करता है कि आप दूसरे, यीशु मसीह ने भी तो यही बात कही यीशु मसीह ने कहा कि तुम ऐसे भारी बोझ को जिसका उठाना कठिन है मनुष्यों पे लाद देते हो और खुद उसको अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चाहते। तो यहाँ पर सुलेमान जो है नीति वचन में उसी बात को लिख रहा है। विल्ना गाउन जो है वो कह रहे हैं कि हर इंसान जो है एक तराजू लेकर के खड़ा रहता है और परमेश्वर देखता है कि वो किस प्रकार से लोगों को तोल रहा है और खुद को तोल रहा है। यीशु मसीह ने कहा दोष मत लगाओ तो तुम पर भी दोष नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो वही नापना तोलना, जिस नाप से तुम नापते हो उसी नाप से तुमको भी नापा जाएगा। तो अगर मेरे बच्चे कुछ गलत कर रहे हैं तो नहीं नहीं ये तो चल जाएगा, दूसरे के बच्चे अगर कुछ गलत करेंगे तो फिर वहाँ पर तो कायदे कानूनों की लिस्ट जो है वचन से निकल करके बाहर आ जाएगी। और देखिए अधिकांश कलीसियाओं के अंदर ऐसा ही होता है, अधिकांश कि जो कलीसिया के जो जवान हैं उनके ऊपर तो सारे कायदे कानून अप्लाई होते हैं जो वचन के अंदर लिखे हुए हैं, लेकिन जो अगवा होता है कलीसिया का, वो उस अगवे के जो बच्चे होते हैं, अगवा अपने बच्चों के ऊपर वो कायदे कानून लागू नहीं करता, यानी कि छल का तराजू, छल का तराजू है वो कि आप गलत रूप से न्याय कर रहे हैं। स्ट्रिक्ट रूल्स दूसरों के लिए, आपके बच्चों के लिए नहीं है, खुद के लिए नहीं है, दूसरों के लिए है। तो यहाँ पर इसका आत्मिक पहलू जो है वो विल्ना गाउन निकाल करके हमारे सामने लेकर के आते हैं। अब आगे क्या लिखा हुआ है दूसरे वचन में, उसको भी हम एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है जब अभिमान होता है तब अपमान भी होता है, परंतु नम्र लोगों में बुद्धि होती है। अब यहाँ पर जब अभिमान होता है तब अपमान भी होता है। हिब्रू की बाइबल में यह वचन थोड़ा डिफरेंटली लिखा गया है, और हिब्रू बाइबल के अंदर क्या लिखा हुआ है वो मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ। हिब्रू बाइबल में लिखा है अ विलफुल सिनर कम्स, जब एक विलफुल पापी आता है, यानी कि अपनी इच्छा से पाप करने वाला, इंटेंशनली पाप करने वाला जब आता है, डिसग्रेस कम्स। जब ऐसा पापी जो जानबूझ करके पाप करता है, जब वो कहीं पर आता है तो उसके साथ-साथ अपमान भी आता है। यानी कि जो जानबूझ करके पाप करता है, जानबूझ करके परमेश्वर के वचन को जानने के बाद भी अगर वो पाप करता है तो उसका अपमान तो होगा ही होगा, उसके अपमान से वो बच नहीं सकता है। लेकिन विल्ना गाउन जो है यहूदी ज्ञानी पुरुष, वो अपनी कमेंट्री में कहते हैं कि यहाँ पर इस बात का एक दूसरा पहलू भी है। और दूसरा पहलू क्या है, यहाँ पे लिखा है जब अभिमान होता है तब अपमान भी होता है, और परंतु नम्र लोगों में बुद्धि रहती है। तो विल्ना गाउन कहते हैं कि परमेश्वर के वचन का ज्ञान कभी भी अभिमानी को नहीं मिल सकता है। जो प्राइड करता है, घमंड करता है, उसको परमेश्वर के वचन का ज्ञान प्राप्त ही नहीं हो सकता है।
लेकिन जो लोग नम्र हैं, सिर्फ नम्र लोगों को ही परमेश्वर के वचन का ज्ञान प्राप्त हो सकता है। विल्ना गाउन ने अपनी कमेंट्री में इस बात को बताया है। और अभिमानी को ज्ञान क्यों नहीं प्राप्त हो सकता है और नम्र लोगों को ही परमेश्वर के वचन का ज्ञान क्यों प्राप्त होता है? विल्ना गाउन कहते हैं कि अभिमानी जो है वो परमेश्वर के वचन को लेकर के जो सिखाने वाला होता है परमेश्वर का वचन, उसके साथ बहस करता है। और विल्ना गाउन ने अपनी कमेंट्री में बताया है कि बहस करने वाला जो व्यक्ति होता है, जो अपने टीचर से, अपने सिखाने वाले से बहस करता है, उसको वचन का ज्ञान कभी भी प्राप्त नहीं हो सकता है। लेकिन जो टीचर जो सिखा रहा है और उसको जो एक्सेप्ट करता है बिना बहस किए, नम्र लोगों में बुद्धि रहती है, तो उसको परमेश्वर का वचन का ज्ञान प्राप्त होता है। और विल्ना गाउन अपनी कमेंट्री में एक एग्जाम्पल देते हैं। विल्ना गाउन कहते हैं कि इसीलिए इंसान को परमेश्वर ने दो आंखें, दो कान और एक मुंह दिया है कि दोनों आंखों से देखे, दोनों कानों से शिक्षा को सुने, लेकिन बहस नहीं करे। वक्त आने पर जो शिक्षा उसने प्राप्त करी है उसको वो मुंह से निकाले। दो मुंह नहीं दिए, सिर्फ एक ही मुंह दिया है ताकि इंसान सिर्फ वचन को अंदर से निकालने के लिए ही मुंह को खोले, बहस करने के लिए मुंह को नहीं खोले। और ये बाइबल की एक मूल शिक्षा है। बहस करने वालों के लिए बाइबल में पौलुस ने भी लिखा है कि उनको शब्दों पर तर्क वितर्क करने का, बहस करने का रोग है, ये बीमारी है। परमेश्वर के वचन के ऊपर जो बहस करता है वो एक बीमारी है, पौलुस ने लिखा है। तो इसलिए पौलुस कहता है इन सब चीजों से तुम बचो। और यहां पर नीति वचन के अंदर भी इसी बात को लिखा है कि अभिमानी है वो जो परमेश्वर के वचन के ऊपर सिखाने वाले के साथ बहस करता है, लेकिन नम्र लोगों के अंदर बुद्धि रहती है। अब आठवें वचन के अंदर जो बात बताई हुई है वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताई हुई है। यहूदी ज्ञानी पुरुष बहुत जोर देकर के उस बात को बताते हैं। यहां पे लिखा है, धर्मी विपत्ति से छूट जाता है परंतु दुष्ट उसी विपत्ति में पड़ जाता है। धर्मी जो है वो विपत्ति से छूट जाता है लेकिन दुष्ट उसी विपत्ति में, कौन सी विपत्ति में? जो धर्मी के ऊपर आई होती है, दुष्ट उसी विपत्ति में पड़ जाता है। अब यहूदी ज्ञानी पुरुष इसके विषय में क्या कहते हैं? यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं कि जब धर्मी कोई गलत काम करता है या पाप करता है तो स्वर्ग से परमेश्वर का आदेश निकलता है उसके दंड के लिए, यानी धर्मी के दंड के लिए आदेश निकलता है।
और परमेश्वर का आदेश तो निकल गया, और उसके बाद जब यह देखा जाता है कि इस धर्मी ने कितने भले के काम किए हैं, और जब उसके भले के कामों का वजन ज्यादा होता है तो जो आदेश परमेश्वर की ओर से दंड का निकला होता है वो व्यर्थ तो जा नहीं सकता है। तो यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं कि वो आदेश जो है, जो धर्मी को दंड देने के लिए निकला होता है, वो घूम करके दुष्ट के ऊपर आ जाता है, दुष्ट के ऊपर आ जाता है। क्योंकि यहां पे लिखा है धर्मी तो विपत्ति से छूट जाता है, लेकिन दुष्ट उसी कौन सी विपत्ति में, उसी विपत्ति में जो धर्मी के ऊपर आने वाली होती है वो दुष्ट के ऊपर आ जाती है और दुष्ट जो है वो खत्म हो जाता है। अब यहूदी रब्बी इसके लिए एक रेफरेंस देते हैं नीति वचन का ही। नीति वचन उसका 21 अध्याय 18वें पद का रेफरेंस देते हैं, यानी Proverbs 21:18 का वो रेफरेंस देते हैं कि वहां पर भी यही बात सीधे रूप में सुलेमान ने लिखी है। हम उस वचन को पढ़ लेते हैं। दुष्ट जन धर्मी की छुड़ौती ठहरता है और विश्वासघाती सीधे लोगों के बदले दंड भोगते हैं। यहां पर भी उसी बात को बताया। तो यहूदी रब्बी जिस बात को कहते हैं वो कह, और वो बहुत एग्जाम्पल भी देते हैं। वो कहते हैं कि शद्रक मेशक और अबेदनगो को आग के भट्टे में डाला गया, लेकिन शद्रक मेशक और अबेदनगो तो ऐसे के ऐसे ही बाहर आ गए, लेकिन जो उनको आग के भट्टे में फेंकने वाले थे वो जल मरे। और फिर वो एक और एग्जाम्पल देते हैं, वो कहते हैं कि दानियल को सिंह की मांद में डाला गया था, लायंस डेन में डाला गया था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, दानियल तो ऐसा का ऐसा बाहर निकल आया, लेकिन जो उसकी चुगली करने वाले थे राजा ने उनको उस लायंस डेन के अंदर फिंकवा दिया और शेर जो है वो उनको खा गए। तो जब धर्मी के ऊपर दंड की आज्ञा आती है और धर्मी ने बहुत भले के काम किए होते हैं, तो वो दंड की आज्ञा परमेश्वर जो है वो दुष्ट के ऊपर डाल देता है, क्योंकि दुष्ट जो है उसको परमेश्वर का भय है ही नहीं, वो परमेश्वर की इज्जत करता ही नहीं। और यहूदी ज्ञानी रब्बी जो है, जिनका नाम है राशि, राशि जो है अपनी कमेंट्री के अंदर लिखते हैं कि जब कोई दुष्ट मर जाए, अचानक से ही मर जाए अगर कोई दुष्ट, तो समझ जाना कि कोई धर्मी दुनिया के अंदर बचाया गया है। अचानक से ही अगर कोई दुष्ट मर जाता है तो इसका मतलब होता है कि कोई धर्मी दुनिया के किसी कोने में बचाया गया है, इसलिए वो विपत्ति किसी दुष्ट के ऊपर आ गई है। तो ये बहुत सीवियर, बहुत सीवियर ये शिक्षा है यहूदी रब्बी कहते हैं, क्योंकि यहां पर देखिए ना तो यहूदी रब्बी इस बात को बोल रहे हैं, ना तालमुद इस बात को बोल रही है, ना यहूदी ज्ञानी पुरुष इस बात को बोल रहे हैं, ये तो सुलेमान ने इस बात को लिखा है और सुलेमान ने वचन के अंदर इस बात को लिखा है। तो यहां पर किसी का कोई दोष नहीं है, यहां पर तो सिर्फ यहूदी ज्ञानी पुरुष तो इंटरप्रिटेशन दे रहे हैं और उस इंटरप्रिटेशन को मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि बहस करने में हम मसीही लोग तो एक नंबर हैं, है ना, बहस करवा लो, आता जाता तो कुछ है नहीं, बहस करवा लो। अभी नीति वचन के पांचवें अध्याय का कुछ पोर्शन जो था मैंने YouTube के ऊपर डाला था। तो YouTube के ऊपर उसमें था कि जो शादीशुदा स्त्री अपने चरित्र को संभाल करके नहीं रखती है, उसके विषय में वो पांचवें अध्याय, नीति वचन के पांचवें अध्याय पर हमने कमेंट्री ली थी। तो जब मैंने उसके कुछ सेक्शन को डाला कि व्यभिचार से कैसे बच सकते हैं जवान, तो एक लड़की, पता नहीं क्या नाम था उसका, वो आकर के कमेंट पे कमेंट की जा रही, कमेंट पे कमेंट, बहस कि आ, आप तो सिर्फ महिलाओं के ऊपर दोष लगा रहे हो, लड़कियों पे दोष लगा रहे हो, व्यभिचारी तो पुरुष होते हैं, महिलाएं नहीं होती हैं। बात का कॉन्टेक्स्ट समझे बिना वहां पे शादीशुदा स्त्री जो व्यभिचार करती है दूसरे पुरुषों के साथ, उसके बारे में हमने वहां पर बातचीत करी है, सुलेमान ने लिखा है, और वो आकर के बहस की जा रही और कमेंट पे कमेंट चेपे जा रही है, चेपे जा रही है, चेपे जा रही है। एक क्वेश्चन अगर उससे पूछ लूं तो वहीं पर ही ढेर हो जाए, लेकिन बहस करनी है, बहस करनी है। लेकिन यहां पर जो बात सुलेमान ने लिखी है उसका इंटरप्रिटेशन यहूदी रब्बी इसी प्रकार से बताते हैं। और मैंने अक्सर इस बात को कहा है, बाइबल में लिखा है दो जन की गवाही पर्याप्त होती है, इसलिए अपनी बात को प्रूव करने के लिए हमारे पास कम से कम दो रेफरेंसेस होने चाहिए। और एक रेफरेंस तो यहां पर दिया हुआ है और एक रेफरेंस हमने देखा 21 अध्याय के 18वें वचन में दिया हुआ है। तो हमारे पास दो वचनों की गवाही इस बात के ऊपर हमको मिल जाता है। अब, अब सत्रहवें वचन के अंदर एक ऐसी बात लिखी हुई है जो आप लोग शायद सुनना नहीं चाहेंगे इसकी कमेंट्री को। कृपालु मनुष्य अपना ही भला करता है, परंतु जो क्रूर है वो अपनी ही देह को दुख देता है। कृपालु मनुष्य अपना ही भला करता है। अब ये कौन सा कृपालु है? एक तो है धर्मी जो चैरिटी करता है और धर्म के कारण आयु लंबी होती है, जीवन बढ़ता है। अब यहां पे लिखा है कि कृपालु मनुष्य अपना ही भला करता है, तो यहूदी ज्ञानी पुरुषों की कमेंट्रीज बताती हैं कि ये कृपालु मनुष्य कौन है। ये कृपालु मनुष्य और कोई नहीं, ये कृपालु मनुष्य वो है जो अपने रिश्तेदारों की फाइनेंशियली मदद करता है। रिश्तेदारों की, रिलेटिव्स की, दूसरों की नहीं, रिश्तेदारों की जो मदद करता है। सब देखिए, बाहर वालों की मदद करने से पहले सुलेमान कहता है अपने रिश्तेदारों की मदद करो। और इसके लिए तालमुद जो यहूदियों का एक मुख्य ग्रंथ है, तालमुद जो है एक रेफरेंस देती है निर्गमन की पुस्तक का, और तालमुद इस बात को बताती है कि खुद परमेश्वर ने कहा था कि तुम ऐसा करना, अपने रिश्तेदारों की फाइनेंशियली मदद करना अगर उनको पैसे की जरूरत है तो। और निर्गमन में कहां लिखा है? निर्गमन की पुस्तक उसका 22 अध्याय और उसके 25वें वचन के अंदर यह बात लिखी हुई है, उसको हम एक बार पढ़ लेते हैं।
यदि तू मेरी प्रजा में से किसी दीन जन को जो तेरे पास रहता हो, यहाँ पर यहूदी ज्ञानी पुरुष क्या कहते हैं, जो तेरे पास रहता हो, तेरे पास कौन रहेगा? तेरा रिश्तेदार। तो इसलिए जो तेरे पास रहता हो रुपये का ऋण दे तो उससे महा, महाजन के समान ब्याज ना लेना। अपने रिश्तेदारों को यदि तुम कुछ पैसे उधार देते हो तो तुम बिल्कुल भी उससे ब्याज मत लेना, बिल्कुल भी ऐसा काम मत करना। जो तेरे पास रहता है यानी कि वो तेरा रिश्तेदार है, तो रिश्तेदारों की मदद करना। और साथ ही साथ यहूदी रब्बी जो है इस बात को कहते हैं कि यशायाह जो था उसने अपने फिफ्टी एट्थ चैप्टर की सेवेंथ वर्स के अंदर एक बात बोली थी। उसने इस बात को कहा था, चैरिटी के बारे में यशायाह बोल रहा था और वो कहता है कि अपने जाति भाइयों से अपने आप को मत छिपाना। लेकिन हिब्रू बाइबल में लिखा है कि अपने भाई से तू अपने आप को मत छिपाना। कौन? यानी अपने रिलेटिव से तू अपने आप को मत छिपाना, अगर उसको जरूरत है तो उसको देना। रिलेटिव्स जो है वो दूसरे नीडी लोगों से ज्यादा महत्व रखते हैं, इंपॉर्टेंस रखते हैं। ये यहूदी ज्ञानी पुरुषों की शिक्षा रही है। यानी अगर रिलेटिव को किसी चीज की जरूरत है तो उसकी मदद जरूर से करना। और एक यहूदी ज्ञानी पुरुष हुए जिनका नाम, जिनका टाइटल जो है वो है रद्दाक, आर ए डी ए के, रद्दाक। और रद्दाक नाम के जो, अ, यहूदी ज्ञानी पुरुष हैं वो इस बात को कहते हैं कि हर यहूदी के लिए ये जरूरी है कि वो दूसरे यहूदी जो गरीब यहूदी है उसको खिलाए और उसको कपड़े पहनाए, ठीक है ना। लेकिन वो कहते हैं लेकिन इससे भी ज्यादा जरूरी क्या है कि वो अपने रिश्तेदारों की भी सहायता करे। यानी किसी दूसरे यहूदी की सहायता करने से पहले अपने रिश्तेदार की सहायता करना ज्यादा जरूरी है। और रद्दाक इस बात को कहते हैं कि तुमको जब पता है कि तुम्हारे किसी रिश्तेदार को, तुम्हारे किसी रिलेटिव को जरूरत है पैसे की, तो इंतजार मत करना कि वो तुमसे मांगने के लिए आए, तुम आगे बढ़ करके उसकी मदद करना। जैसा स्वभाव परमेश्वर का है तुम वैसा प्रकट करना, वैसा प्रकट करना। साथ ही साथ, अ, एक, एक कहानी के बारे में, एक सच्ची कहानी के बारे में रद्दाक ने अपनी कमेंट्री के अंदर बताया है। यूरोप के अंदर एक बहुत माने हुए रब्बी थे, और जो बहुत माने हुए रब्बी होते हैं उनको यहूदी लोग रब्बी नहीं कहते हैं, उनको रेबी कहते हैं, रेबी, आर ई बी बी ई, रेबी। और एक बहुत माने हुए रेबी जो थे वो एक बहुत अमीर यहूदी के पास जाते हैं, बहुत बड़ा अमीर व्यक्ति था वो यहूदी, उसके पास यूरोप में जाते हैं। और इतने महान रेबी जब एक यहूदी के पास जाते हैं तो वो उठ करके खड़ा हो जाता है, भागा भागा आता है कि इतने बड़े महान ज्ञानी जो हैं वो मेरे ऑफिस आ गए, ऐसा कैसे हो गया। और वो उनको बिठाता है और पूछता है कि आपके आने का क्या कारण हो गया। तो रेबी कहते हैं कि एक, एक स्त्री है, यहूदी है, और उसके पास, उसको परमेश्वर ने बहुत सारे बच्चों से ब्लेस किया है, लेकिन वो बच्चों को खिलाने के लिए उसके पास पैसे नहीं है और वो खुद भी कमा नहीं सकती है, वो पढ़ी लिखी नहीं है, तो नौकरी लग नहीं सकती है। तो मैं निकला हूँ घर से ताकि मैं उस परिवार के लिए कुछ दान इकट्ठा करूँ ताकि उस परिवार का जीवन भर पालन पोषण हो जाए। तो इसी सिलसिले में मैं आपके पास आया हूँ, रेबी ने कहा। तो अब इतने महानतम रेबी आए हैं तो वो यहूदी जो था वो वैसे ही गदगद हो रखा था कि मेरे पास आए हैं, तो उसने अपनी चेकबुक निकाली और चेकबुक निकालने के बाद एक बहुत मोटी रकम जो है उस चेक के अंदर भर दी। और फिर रेबी से पूछा, रेबी किसके नाम के ऊपर चेक काटूं? तो रेबी ने उसकी तरफ देखा और वो रेबी जो थे वो मुस्कुराए और रेबी ने कहा कि अपने भाई के नाम पर आप ये चेक को काट दीजिए। यानी कि एक इतना धनवान यहूदी, उसका भाई जो था उसके बच्चों के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था, पैसे नहीं थे, तो रेबी को जाना पड़ा उसके भाई के लिए, भाई से कुछ मांगने के लिए। तो यहाँ पर एक सबक मिलता है कि अगर तुम्हारे पास बहुतायत से है और तुम अपने रिश्तेदारों की मदद नहीं कर रहे हो, तुम अपने आप को अमीर दिखा रहे हो उनके सामने ताकि तुम्हारी इज्जत बढ़े, तो ये परमेश्वर की दृष्टि में पाप है। यहाँ पे लिखा है कृपालु मनुष्य अपना भला करता है। अगर वो अपने रिश्तेदारों की मदद करेगा तो हेवनली रिवॉर्ड जो है वो स्वर्ग से आ रहा है। इधर आपने मदद करी, उधर से आपका रिवॉर्ड जो है वो निकल चुका है। यहूदी ज्ञानी पुरुष यही शिक्षा देते हुए आए। लेकिन इसी वचन का दूसरा भाग क्या कहता है? यहाँ पर लिखा हुआ है, परंतु जो क्रूर है, क्रूएल, वह अपनी ही देह को दुख देता है। जो क्रूएल है, कैसे? यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं कि यहाँ पर जिस क्रूर की बात की गई है, यह क्रूर वो है जो अपने रिश्तेदारों को ही लूटता है, चूना लगा देता है। अब एक कंस्ट्रक्शन का काम करने वाला है, उसके रिश्तेदार ने सोचा कि यार ठेकेदार अच्छे हैं, अपने घर के हैं, रिश्तेदार हैं, तो कंस्ट्रक्शन का काम मैं इनको ही दे देता हूं, मेरे को घर बनाना है। अब ये जो कंस्ट्रक्टर हैं साहब, इन्होंने क्या किया कि अपने ही रिश्तेदार का घर बनाने में बेईमानी कर दी। इन्होंने सीमेंट कम और रेत ज्यादा मिला दी।
पूरा घर जो है वो ऐसे ही बना करके दे दिया, तो ये क्रूर जन है, क्रूर जन है। यानी अपने ही रिश्तेदार के साथ जो धोखाधड़ी होती है, और धोखाधड़ी बहुत तरह से हो सकती है, है ना। मेरी बेटी का रिश्ता तो अच्छे घर में हो नहीं रहा है, इसकी बेटी का हो गया तो तोड़वाता हूं ताकि मेरी बेटी का हो जाए। तो अलग-अलग प्रकार से धोखाधड़ी हो सकती है रिश्तेदारों के साथ। तो क्रूर जन जो है वो अपनी ही देह को दुख देता है, क्योंकि परमेश्वर का दंड आता है। तेरे पास बहुतायत से है, फिर भी तूने अपने रिश्तेदार के साथ धोखाधड़ी करी। जब रिश्तेदार के साथ धोखाधड़ी कर सकते हो तो फिर दूसरे के साथ तो करोगे ही करोगे। तो इसलिए परमेश्वर का दंड फिर आ जाता है। तो कृपालु मनुष्य जो है वो अपना भला करता है, क्योंकि यहां उसने अपने रिश्तेदार की मदद करी, वहां से स्वर्गीय रिवॉर्ड उसके लिए निकल गया। और रिवॉर्ड अलग-अलग प्रकार के होते हैं, अच्छी सेहत का, बाल बच्चे जो हैं वो अच्छे रास्ते के ऊपर रहे, बिगड़े नहीं, अलग-अलग रिवॉर्ड होते हैं। जरूरी नहीं है कि फाइनेंशियल रिवॉर्ड ही आए, फाइनेंशियल रिवॉर्ड तो आएगा ही आएगा, लेकिन उसके साथ-साथ दूसरे रिवॉर्ड्स भी आते ही आते हैं। धर्मी का प्रतिफल जीवन का वृक्ष होता है और बुद्धिमान मनुष्य लोगों के मन को मोह लेता है। अब इसके बारे में यहूदी ज्ञानी पुरुष बहुत अच्छी टीचिंग देते हैं। वो कहते हैं कि धर्मी का प्रतिफल जीवन का वृक्ष है। जीवन का वृक्ष कैसे है? आ, वो बुद्धिमान मनुष्य लोगों के मन को कैसे मोह लेता है? जीवन का वृक्ष कैसे है? दूसरे लोगों को जब वचन की शिक्षा दी जाती है इस व्यक्ति के द्वारा, तो उनका जीवन परिवर्तन हो जाता है। ये जीवन का वृक्ष उनके अंदर भी चला जाता है। और यहूदी ज्ञानी पुरुष क्या उदाहरण देते हैं? वो मिद्राश तनखुमा, एक मिद्राश का ही एक भाग है, मिद्राश तनखुमा का उदाहरण देते हैं। मिद्राश तनखुमा में लिखा हुआ है कि सारा जो थी उसका जो जितने भी उसके साथ कबीले में लोग थे, उनके जब नए बच्चे उत्पन्न होते थे, या जान पहचान तो होती ही है, जो कनान देश में रहने वाले जो लोग थे उनसे भी जान पहचान थी, क्योंकि लिखा हुआ है कि इब्राहिम ने मकपेला वाली गुफा जो खरीदी थी, तो जो हित्ती लोग थे वो भी इब्राहिम को जानते थे। तो दूसरे लोगों के साथ भी जान पहचान होती है। तो जो दूसरे लोगों के जब दोस्तों के जब बच्चे होते थे, इब्राहिम और सारा वहां पर उनसे मिलने जाते थे, बच्चों को गिफ्ट देने जाते थे, तो जिस बच्चे को सारा उठा करके अपने हाथ में गोद में खिला लिया करती थी, चाहे हित्तियों के हों, कनानियों के हों, किसी के भी हों, तो मिद्राश तनखुमा बताती है कि सारा, जबकि सारा के पास खुद का कोई कोई संतान नहीं थी, सारा जो थी वो बांझ थी। देखिए आज क्या होता है, जिन स्त्रियों के बच्चे नहीं हो पाते हैं, लोग उनको गलत नजरों से देखते हैं, उनको कहते हैं कि इसकी नजर हमारे बच्चे के ऊपर नहीं लग जाए, इसको छुपा करके रखो इसकी नजरों से।
लेकिन सारा को जो बच्चे हाथ में दिए जाते थे और सारा जिन बच्चों को अपने हाथ में खिला लिया करती थी, चाहे वो हित्तियों के हों, कनानियों के हों या इब्रियों के हों, वो बच्चा जो है वो बड़ा होकर के परमेश्वर का दास बन जाया करता था, परमेश्वर के पास आ जाया करता था, प्रभु के पीछे लौ लगा करके लग जाया करता था। तो सारा के हाथ में ऐसी ब्लेसिंग थी कि सारा जिस बच्चे को हाथ में ले लेती थी उसका जीवन परिवर्तन हो जाया करता था। और मिद्राश तनखुमा जो है इस बात को बताती है कि जब हरान के अंदर इब्राहिम और सारा रहते थे तो वहां पर भी ऐसा ही हो गया था। इनका मुंह जो था, इनका जीवन जो था, वो जीवन का वृक्ष था। कैसे था? उत्पत्ति की पुस्तक उसका बारह अध्याय उसके पांचवें वचन के अंदर बताया हुआ है कि इन दोनों ने किया क्या था। इस प्रकार अब्राम अपनी पत्नी सारे और अपने भतीजे लूत को जो धन संपत्ति उन्होंने इकट्ठा किया था और जो प्राणी और जो प्राणी उन्होंने हरान में प्राप्त किए थे, कैसे प्राप्त किए थे? अपने मुंह के वचनों के द्वारा, परमेश्वर का संदेश सुनाने के द्वारा। जब ये परमेश्वर का संदेश सुना रहे थे तो लोगों के जीवन के अंदर, उनकी जिंदगियों के अंदर जीवन का वृक्ष उतर गया था। वो समझ गए थे कि इनके साथ रहना ही भला है और उन सबको लेकर के वो वहां से निकले थे। हरान में इन्होंने इन प्राणियों को प्राप्त किया था। मिद्राश तनखुमा में इस बात को बताया हुआ है। तो यहां पर इसी बात को लिखा हुआ है कि बुद्धिमान मनुष्य सब लोगों के मन को मोह लेता है और जीवन का वृक्ष भी है। तो धर्मी का प्रतिफल क्या है? धर्मी का प्रतिफल स्पिरिचुअल चिल्ड्रन जो होते हैं, यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं, वो धर्मी का प्रतिफल है। अगर किसी ने अपने स्पिरिचुअल शिष्य नहीं बनाए, चिल्ड्रन नहीं बनाए, तो फिर उसका जीवन वेस्ट है। धर्मी का प्रतिफल स्पिरिचुअल चिल्ड्रन होते हैं, आत्मिक संतानें होती हैं।